हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आसा करते हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे तो हो जैसे कि आप जानते हैं कि प्राकिर्थिक हमारे लिए और हमारे सरीर के लिए हमें बहुत कुछ प्रदान करता है सीजन दर सीजन हर चीज हमें खाने को मिलता है जिससे की हमारे सरीर में सारी पोसकता तो मिले और हम स्वस्त रहें और उसी प्राकिर्थी की देन है अर्भी का पत्ता तो चलिए सबजी बनाते हैं उसके लिए मैं सारा अर्भी का पत्ता धो ली और धोने के बाद एक सूखे और साफ कपरे से मैं स्लेप और पत्ते दोनों साफ कर ली तो इधर ये मेरा पत्ता सूख गया है अच्छे से साफ कर ली अब मैं इसको एक बेलन की सहायता से जो ये पत्ते के बीच वाला जो होता है न उसको मैं बेल ली जिससे चीह बिल्कुल फॉलेट हो जाए और कहीं गांठ व 색깔 क hyvä जा नहीं बनेज़ इसको फोल्ड करें या काट के बनाएं तो इदर मैं एक कक्टोरी बेसन के साथ मैं मestäले डालों गी मसाले में जो मीचरण हम यूज करते और आप जो अगर लसन ठीज़ खाते होंगे तो आप लसन सकते हैं मैं दो तरह से बना रही हूं तो यह मैं एख लसन वाला और यह बिना लसन वाला बनाई थी तो इसमें पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद अच्छे से एक घोल तियार करेंगे ना पतला नहीं होना चाहिए और ना बहुत ही गारा होना चाहिए बत्तब ठीक ठीक होना चाहिए जो कि पत्ते में अच्छे से लग जाए तो इसको मैं अ इतना है थोड़ा सा पानी इसमें और डालेंगे या फिर आप ऐसे भी रहने देंगे और मैं फिर से नीचे पोच ली एक बार और फिर पत्ता अब भिछाओंगी इस पे तो पत्ता भिछाने के बाद ये मैं अच्छे से हाथों से अच्छे से फैला दूंगी पत्ते पे और फैलाने के बाद देखो अच्छे से फैला दिए अब फिर दूसरा पत्ता रखेंगे इस पे और फिर इस पे भी वैसे ही बेसन का घोल लगाएंगे इस पे और वही एक पे एक पत्ते पे पत्ता डालके और बेशन का गोल लगाते जाएंगे तो अब ये तीसरा पत्ता ऐसे ही लेयर बाई लेयर लगाते जाएंगे और जितना आपको मोटा पत्तला रखना हो उतना आप बना सकते हैं फिर भी आपको अभी तो मैं तीनी पत्ता लगाई हूं पर छे साथ पत्ता डालना ही पड़ेगा और इसको डालके फिर अच्छे से बेशन लगाएंगे क्योंकि बेशन में कमी होगी तो फिर ये अच्छा नहीं बनेगा और खूल भी जाएगा यह जो स्तीम लगाएं तो ये मैं सारे पत्ते में लगा ली और अब अच्छे से मिलाएंगे इसको और मिलाने के लाद इसको फॉल्ड करूंगी तो side से fold कर देंगे और इसमें भी बेसन लगा लेंगे और फिर दूसरे side से भी धर से भी fold करके और बेसन लगाएंगे और चारो तरफ से वैसे भी fold करके बेसन लगा लेंगे जो कि एक दूसरे में सब चिप का रहा है खूले ना यह मैं सारे चारो तरफ में फोल्ड करके और बेसन लगा ली अब इसको फिर से फोल्ड करूंगी नीचे बेसन लगा हुआ है अब इसको बंद कर दी ऐसे फोल्ड कर दी और जो पत्ता साइट से निकला हुआ है उसको भी अंदर की और फोल्ड कर देंगे इस तरीके से और बे लगा देंगे अच्छे से कि सिर्फ खाने में पता पता ना लगे अब इधर मैं कढ़ाई में पानी पहले ही रख रखी थी गरम होने के लिए तो यह गरम हो गया इसके उपर छनी डालके अब मैं इसको रख दूंगी और 20 मिनट के लिए इसमें स्टीम लगाएंगे और एक ब 20 मिनट हो गया अब देखते हैं इसमें फॉक डालके तो यह बिल्कुल सही था और पक गया इसको अब चाकू की सहायता से काटेंगे तो काटने के बाद इसको मैं दिखाती हो भी कि सही बना है या नहीं देखो कितना अच्छा लेयर आ गया है और बिल्कुल परफेक्ट बन अच्छाने के लिए मैं कढ़ाई रख रखी थी तेल गरम करने के लिए उसमें खरे मसाले और तेज पता जीरा ही और प्याज डालेंगे प्याज लहसन सब कुछ इसी में पिसा हुआ है तो इसको अच्छे से डालके और भून देंगे अच्छे से बून देंगे अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे कसूरी मेथी डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे और इसको भी अच्छे से फ्राइग करेंगे अब इसमें डालेंगे मसाले में हल्दी मिर्ची धनिया पाउडर और नमक सारा कुछ डालके और थोड़ा सा पानी डालेंगे जिसमें मैं प्याज पीसी थी उसी को धोके थोड़ा सा इसमें मैं डाल दूँगी पानी और पानी डालने के बाद मसाला अच्छे से पानी में फून जाएगा और जल लेगा नहीं कि इसको अच्छे से प्का लेंगे थोड़ी सी नमक और ढ़ाल देंगे क्योंकि मुझे लग रहा है कि नमक थोड़ा कम हो जाएगा तो मैं इसमें नमक ढ़ाद द्या और इसको अच्छे से प Whew पकाएंगे और इसमें मैं घर की मलाई थोड़ी सी डाल देएँ तेसमें मैं घर की दोund 633 लख ए Ciao differently जाए하ी क्योंकि आपको पता है कि आरो द्यक्तर इतना skys rapid और मेहा हुगा है और दिन बदिन और होते ही जा रहा है तो इसलिए हम लोग टमधन नहीं लाते है न दही या कोई भी सब्जी बनाना उम दही या आम चूर का प्रेयोक करते हैं वही डाल के बनाते हैं इसमें पानी डाल देंगे पानी डालने के बाद इसको अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देंगे थोड़ा सा गरब मसाला डाल देंगे गरब मसाला डालने के बाद इसको ढखके छोड़ देंगे अच्छे से उबल जाए उसके बाद अब यह उबलना सुरू हो गया है तो ऐसे यह उबल के तयार हो गया अब चलिए दिखाते हैं कि कैसी बननी है मेरे अर्वी पत्ते की सबजी तो इस तरह यह मेरा अर्वी के पत्ते की सबजी बनके तयार हो गया और आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक सेट सब्सक्राइब जरूर करिएगा बेल आइकन भी दबाईएगा उसकी सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचे और आपको अगर जो सबजी नहीं बनानी है तो आप इस तरीके से खा सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए